हेलो स्टूडेंट्स तो यहाँ पे हमारे पास दिया हुआ है P and Q three cross three matrix है and P and Q not equal to zero और यहाँ पे हमें इक्वेशन दिया हुआ है P cube equal to Q cube यहाँ पे P square Q equal to Q square P ठीक है? अगर हम इस इक्वेशन में दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दें, ठीक है, ये इक्वेशन वन हो गया, ये इक्वेशन टू हो गया। अगर हम दोनों को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हमें क्या मिलेगा? P Q minus P square Q equal to Q cube minus Q square P ठीक है, पहले वाले से पी स्क्वायर बाहर निकाल सकते हैं इक्वल टू यहाँ से Q square equal to Q minus P ठीक है, इसको अगर इस तरफ़ लेके आ जाए तो क्या हो जाएगा? Q square plus P square plus Q square into P minus Q equal to zero, ठीक है? पी एंड क्यू ज़ीरो नहीं है, पी एंड क्यू इक्वल नहीं है तो ये ज़ीरो नहीं हो सकता। इसका मतलब P square plus Q square के डिटर्मिनेंट की वैल्यू कितनी होगी? ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है? तो यहाँ पे आप हमें इसी की वैल्यू पूछी है, determinant of P square plus Q square, तो ये वैल्यू किसकी इक्वल हो जाएगी? सी ऑप्शन की इक्वल हो जाएगी, ठीक है।